हेलो प्रेंट्स मेरा नाम है डॉक्टर तरुन और आपका बहुत बहुत सवागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल चोहांस होमेपैथी में दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ जो लोग होमेपैथी की बर्वारिस वल्गारिस मदर टिंचर लेते हैं उसका यूज करते हैं रेनल स्टोन के लिए या पत्री की समस्य हम जिसको बोलते हैं काफी पेशेंट इस तरह के हैं जो खुद से मैडिसन लेना शुरू कर देते हैं और यह मैडिसन आपको किसी मेडिकल स्टोर पर मिल सकते हैं यह तक कि एलोपैथिक के मैडिकल स्टोर पर भी आपको मैडिसन इसली मिल जाती है तो काफी लोगों का यह मानना है कि बर्वारिस वल्गारिस से जितनी भी पत्री हैं वह सारी पत्री निकल जाती है ज अगर ब की नहीं है तो आप अगर अगली सिशी पीने की सोच रहें अगली शीशी अप स्कार्ट करना चाहते हैं ब्हुस्अ की इस में इस न क साथ होमेफ跃तिक का मधर टिंचा हाइडरेंजीय के नाम से आप सब bears मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा अधरवाइज आपको यह होपतिक मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा तो इस मेडिसन के साथ आप ये hydrangea medicine पीनी शुरू करें, तो आप देखेंगे कि आपकी जो stone है बहुत जल्दी निकलनी start हो जाएगी, जो अटकी stone है वो निकल जाएगी, जो आपके अंदर stone के वेज़ से दर्द हो रहा था, जो symptoms आ रहे थो जल्दी जल्दी से ठीक होना शुरू हो जाएगे, और य आप में hydrangea mother tincture भी यूज़ करें, प्रोसेजर इसका medicine लेने का आपने वही दस-दस गूने दिन में तीन बार लें, वर्वारिस वल्गारिस में और hydrangea mother tincture में कम से कम आदे घंटे का आप गैप रखें, और आप ये medicine ले, इसका किसी तरह को कोई ऐसा side effect देखने को नहीं मिलेगा, और आपकी जो condition है, जो stones हैं, जो पत्री आपकी फसी हुई है गुर्दे में, वो से जल्दी निकलने शुरू हो जाएंगे, तो दोस्तों ये था मेरा वीडियो, I hope ये आपको काफी अच्छा लगा होगा, काफी useful वीडियो में आपको बताया है, तो जिल लोग को म वीडियो पसंद आया है, वो इसको शेड जरू करें और लाइक करें, और मेरी चैनल को जरू सब्सक्राइब करें, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, जैहिंद,